आप सबका स्वागत है आज की न्यूली वीडियो में, क्योंकि आज हम आपके लिए लेकर आए हैं सब तरीके के माउस। लेकिन यहाँ पे ये माउस इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, क्यों मैंने इसे हटाया और हम इसे तीन सीरीज़ में रखते हैं, क्योंकि दोस्तों इस वाले माउस में जो फंक्शनैलिटी मिलती है वो बेसिक है एज कंपैरिजन बीच वाले माउस के मुकाबले। लेकिन यहाँ पे आपको तीनों एचपी के माउस देखने के लिए मिलते हैं, क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ी होने वाली है, सारी बात डिटेल में करने वाले हैं। बट एक चीज़ जरूर कहना चाहूँगा, आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा रेगुलर अपडेट के लिए, क्योंकि यहाँ पे हम जानेंगे Bluetooth Mouse की या हम dongle माउस की, या हम बात करें मल्टीपल ब्लूटूथ कनेक्टिविटी की या dongle की, और हज़ार रुपये के माउस की एज कंपैरिजन बारह सौ, एज कंपैरिजन चौदह सौ रुपये के माउस के मुकाबले। चलते हैं सीधे लाइव डेमो पे और जानते हैं इनसाइड और आउटसाइड स्टोरी सब कुछ। फाइनली आज हम आपके लिए लेके आए हैं तीनों तरीके के माउस जो कि आज की डेट में आपको नॉर्मल मार्केट में देखने के लिए मिल जाते हैं। सबसे पहली बात, ये प्रॉपर तरीके से Bluetooth Mouse है तो इसमें आपको dongle नहीं मिलता 2.4 गीगाहर्ट्ज़ का। ये प्रॉपर तरीके से साइलेंट माउस है जो कि मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे आप देखेंगे बिल्कुल आवाज़ नहीं आएगी, और इसकी आवाज़ शायद थोड़ी सी आ रही होगी, लेकिन इसकी आवाज़ आपको बिल्कुल नहीं आएगी और इसकी आवाज़ आपको आ रही होगी। तो यहाँ पे ये डिफरेंस हो जाता है कि साइलेंट माउस जो है वो आपको बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करवाता है, मतलब बिल्कुल साइलेंट की कोई सो रहा हो तब भी आप आराम से माउस से काम कर सकते हैं इस तरीके का। लेकिन इसमें आपको 2.4 गीगाहर्ट्ज़ का dongle देखने के लिए मिलता है और ये फ्लिपकार्ट का आता है। मैं प्राइस थोड़ा सा डिस्कस कर दूँ, ये आता है बारह सौ रुपये का, ये आपको तेरह सौ चौदह सौ तक की रेंज में देखने के लिए मिलता है। ये मात्र हज़ार रुपये का। लेकिन अभी मैं देख रहा हूँ इसके प्राइस, ये अब मतलब सेल के दौरान छः सौ रुपये तक का भी सेल हुआ है। बात करी जाए तो सबसे पहले दोनों को हटा देते हैं। फर्स्ट बात करते हैं Bluetooth Mouse की, जो कि अंदर से आपको कुछ इस तरीके का देखने के लिए मिलता है। मैं सारी स्पेसिफिकेशन आपको डिटेल में दिखाऊं तो यहाँ पे आप देखेंगे ये सेल पोर्शन आपको देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे जो नॉर्मली डबल ए सेल डलता है इसके अंदर, ये आपको क्लियरली बटन देखने के लिए मिल जाते हैं, माउस के स्क्रॉल बार का प्रॉपर बार देखने के लिए मिल जाता है, और ये यहाँ पे स्पेसिफिकेशन दी गई है। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, तब ये ऊपर से खुले वाले माउस जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा डस्टी हो जाते हैं, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि सेल डालने के लिए ये पार्टिकुलर जो ऑप्शन दिया जाता है वो पूरी तरीके से बहुत ज़्यादा बकवास है और इसका यूज़ नहीं होना चाहिए एक्चुअली, क्योंकि एचपी का ओरिजिनल माउस है, क्वालिटी आप में, मतलब मैं ये नहीं कहूँगा क्वालिटी में आप बिल्कुल भी एक परसेंट कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं, प्रॉपर देखने के लिए मिलती है। पीछे आपको कुछ इस तरीके की स्पेसिफिकेशन, लेकिन यहाँ पे मैं डस्टिंग की बात करूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे बहुत ज़्यादा डस्टिंग है।
तो ये थोड़ा सा <laughs> जो चलाते हैं वो केयर नहीं करते इसकी I think, तो इसलिए ये देखने के लिए मिलता है। लेकिन इस पर एक ही ब्लूटूथ ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, तो यहाँ पे प्रॉब्लम यह है कि आप किसी और से कनेक्ट नहीं कर पाएंगे, जिससे या आपने मोबाइल से कनेक्ट कर रखा है तो आप मोबाइल से कंटिन्यू यूज़ करते रहेंगे, या आपने नॉर्मली मैं बात करूँ आपने लैपटॉप से या डेस्कटॉप से, तो आप पार्टिकुलर एक ही डिवाइस से कनेक्ट कर सकते हैं। तो मतलब एक डिवाइस के लिए परफेक्ट है और पूरी तरीके से ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ आता है, स्लिम माउस है। तो ये तो हो गया आपका प्रॉपर एचपी का Bluetooth Mouse. और इसका जो सेल है वो अराउंड मैं बात करूँ तो 15 से 20 दिन चल जाता है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और रिचार्जेबल सेल है तो टेंशन फ्री है, फिर कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन बहुत ज़्यादा स्लिम अच्छा और ऑन ऑफ का ऑप्शन आपको डायरेक्टली मिल जाता है। अब चलते हैं सेकंड माउस से, जो कि आपको एचपी का साइलेंट माउस देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे सबसे अच्छी बात यह है इसके अंदर बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है, बहुत ज़्यादा साइलेंट है। यहाँ पे रोलर बार भी बहुत अच्छी तरीके से वर्क करता है, लेकिन वाला नहीं है कि एकदम मारो तो घूमता रहे, वो फीलिंग नहीं आती है। लेकिन ये भी ओपन हो जाता है। सबसे बेकार बात हमें यही लगती है। इसका एक dongle आता है जो कि और भी लैपटॉप में लगा हुआ है। और यहाँ पे बात करी जाए तो इसमें आपको सेल डालने का ऑप्शन मिलता है। और आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको प्रॉपर तरीके से बटन दिखाई दे रहे होंगे जो कि साइलेंट है, और स्क्रॉल बार वो देखने के लिए नहीं मिलता। जैसे कि मैं बात करूं साइलेंट वाले माउस को लेके आऊं साथ में, तो यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंस दिखाई देता है। और ये थोड़ा सा मतलब हाथ के शेप के हिसाब से परफेक्ट है, जिससे कि आप इधर हाथ क्योंकि प्रॉपर ग्रिप दी जाती है। और ये थोड़ा सा मतलब आप बिल्कुल सीधा चला सकते हैं तभी, तब आप लिमिटेड वर्क कर रहे हैं तब तो आपके लिए सही है, लेकिन आप कंटिन्यू वर्क कर रहे हैं तो मैं आपको थोड़ा सा डिफरेंस दिखाना चाहूँगा इसमें। तो यहाँ पे ये देखेंगे तो बिल्कुल सीधा हो जाता है, मतलब आपकी हथेली बहुत ज़्यादा लगती है, आपको पूरा हाथ उठा के इसे यूज़ करना पड़ेगा। या छोटी मोटी मतलब मूवमेंट कर रहे हैं तब तो सही है, लेकिन तब आप बड़ा मूवमेंट करेंगे तब आपको हाथ बार बार उठाना पड़ेगा। लेकिन इसमें ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, आप आराम से फिक्स करके कहीं भी मूव कर सकते हैं, क्योंकि आपका जो ये मतलब बात की जाए तो ग्रिप वाला पोर्शन है वो अच्छा देखने के लिए मिलता है। तो ये दो माउस हो गए। सबसे पहला हमारा साइलेंट हो गया, मतलब Bluetooth Mouse हो गया एचपी का, ये साइलेंट माउस हो गया। दो ही तरीके के मार्केट में माउस आते हैं एचपी के। फाइनली हम बात करें तो फ्लिपकार्ट वाले के, इसमें आपको मल्टी फंक्शनैलिटी देखने के लिए मिल जाती है। मैं थोड़ा सा डिटेल दे दूँ, राइट एंड लेफ्ट इसमें आपको मतलब स्क्रॉलर बार जो पॉइंट होता है उसे स्लो डाउन कर सकते हैं। मतलब बात की जाए तो पर इंच डॉट के हिसाब से इसे इंक्रीज़ या डाउन कर सकते हैं। तो आपको मल्टीपल कनेक्टिविटी मतलब मूवमेंट, आप हल्का सा इतना सा मूवमेंट करेंगे तब भी पूरे पेज पे मूव मतलब मूव कर पाएंगे। और इसे आप डबल क्लिक करते हैं तो जैसे ही आप इंक्रीज़ कर लेते हैं तब बहुत ज़्यादा स्लो हो जाता है। तब आप इतना भी घुमाएंगे तब भी वो जो मतलब पॉइंट है वो बहुत ज़्यादा स्लो डाउन होता है। तो इस तरीके से आप मूवमेंट चेंज कर सकते हैं। स्क्रॉल बार में यहाँ पे अच्छी चीज़ ये है कि आपको मल्टीपल कनेक्टिविटी देखने के लिए मिल जाती है, जिसमें कि आप कुछ भी कर सकते हैं काम से related, up down and right left इसमें क्लिक मिल जाता है। लेकिन इसमें क्या है, हम पेज है कोई तो उसे आगे पीछे ही मूव मतलब ऊपर नीचे ही कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे बेनिफिट यह है कि आप इसमें पेज को इस ऐसे भी मूव कर सकते हैं, ऐसे भी मूव कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको एक छोटा सा स्क्रॉल बार देखने के लिए मिल जाता है। ये भी ये भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल है तब आप गेमिंग खेल रहे हैं या हम बात करें वेब पे वर्क कर रहे हैं या स्पेशली बात करी जाए तो ऑटो कैड पे, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा मूव होता है। थोड़ा सा मैं पास में दिखाऊँ तो आपको और ज़्यादा क्लियरिटी दिखाई देगी ये। फिर आता है लेफ़्ट एंड राइट, तो ये जो है आगे और पीछे जाने के लिए, मतलब आपको ऊपर जाके आगे पीछे करने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने अंगूठे से ही आगे पीछे कर सकते हैं इस तरीके से। तो ये मल्टी फंक्शनैलिटी माउस देखने के लिए मिलता है। ये तो हो गई इसकी फ्रंट स्पेसिफिकेशन जो कि फ्लिपकार्ट के लोगों के साथ आपको देखने के लिए मिलता है। मगर मैं बात करूँ यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट यही है। सबसे पहली बात, इसमें भी आपको एक dongle का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, लेकिन एक इसमें सी टाइप dongle का भी ऑप्शन दिया है, लेकिन वो था नहीं इसके अंदर, एक नॉर्मल dongle ही दिया था। यहाँ पे मैं बात करूँ क्यों मुझे ये अच्छा लगता है माउस, यहाँ पे एक तो मेरे से अराउंड छः से सात महीने हो गए मुझे यूज़ करते हुए, और इसमें तीन कनेक्टिविटी ऑप्शन देखने के लिए मिलते हैं। एक तो dongle का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है और दो ब्लूटूथ ऑप्शन देखने के लिए मिलते हैं। मतलब मैं एक डिवाइस को dongle से कनेक्ट कर सकता हूँ डायरेक्टली। यहाँ पे आप देखेंगे लाइटें अलग-अलग होती रहेंगी। सबसे पहले रेड जलती है dongle के लिए, फिर ब्लू जलती मतलब ब्लू जलती है वन ब्लूटूथ के लिए, सेकंड के लिए ग्रीन हो जाती है। तो ये मतलब डिफरेंस आपको देखने के लिए मिलता है। और यहाँ पे बात करी जाए तो जो लाइट है वो पूरी तरीके से इनविजिबल मतलब इंफ्रारेड लाइट है। डैट मीन्स ये है कि आपको आंखों से नहीं लेकिन कैमरे से साफ दिखाई देगी। यहाँ पे अलग-अलग अपॉर्चुनिटी यूज़ करने की तो मिलती है, जैसे कि बात करी जाए तो आप अलग-अलग तरीके से माउस का यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि आपको और ज़्यादा क्लियरिटी देखने के लिए मिलती है। एक अच्छा ऑप्शन है, मतलब ऑन ऑफ का स्विच दिया जाता है जिससे कि आप डायरेक्टली ऑन ऑफ कर सकते हैं। लेकिन एक ऑप्शन नहीं है इसके अंदर सेल कैसे डलते हैं और कैसे ये वर्क कर रहा है। तो दोस्तों इसमें कोई सेल आपको एक्सटर्नल नहीं डालना होता, ये इनबिल्ट है इसके अंदर, इसलिए आपको एक सी टाइप कनेक्टिविटी पोर्ट दी जाती है। और सबसे इम्पॉर्टेंट थिंग यह है कि जैसे ही आपने माउस ब्लूटूथ से कनेक्ट कर रखा है तो वहाँ पे वो बैटरी भी बता देता है कि माउस की इतनी बैटरी बची है। तो मतलब मैं नॉर्मल आपको एक डेमो दिखाऊं तो यहाँ पे एक डेमो बहुत ज़्यादा यूज़फुल रहेगा आपके लिए, जिससे कि ये यहाँ पे सही आ रहा है, इतना फिट आ रहा है आपके लिए। मैं सबसे पहले आपको मोबाइल चार्जिंग करके दिखाऊं, मुझे अलग से कोई चार्जर लेने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे देखेंगे आपको चार्जिंग देखने के लिए मिल जाती है।
दोबारा लगाऊं तब आपको ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा ये थर्टी फोर्टी थ्री परसेंट। और इससे ही मैं अपना माउस चार्ज कर सकता हूँ। मतलब मैं ऐसे रख के चला गया और ये चार्ज होने के बाद ये लाइट बंद हो जाएगी, डेट मीन्स ये रेड लाइट चल रही थी, चार्ज हो रहा है। तो इस तरीके से आपको एक बेस्ट माउस देखने के लिए मिलता है। अब मैं तीनों की बात करूँ तो कौन सा सबसे ज़्यादा अच्छा माउस है मार्केट के हिसाब से और आपके यूज़ के हिसाब से, एक वो भी सबसे बड़ी बात आती है। मैं थोड़ा सा सीधा कर लूँ तो यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहली बात Bluetooth Mouse मिलता है, लेकिन इसमें हमें dongle नहीं मिलता यूज़ करने के लिए और मल्टीपल ब्लूटूथ ऑप्शन नहीं मिलता, इसलिए ये सिंगल डिवाइस माउस है। इसमें आपको dongle मिलता है पार्टिकुलर एक डिवाइस के लिए और बहुत ज़्यादा साइलेंट है, यूज़ कर सकते हैं। लेकिन वही वाली बात है, तब आप थोड़ा सा डिस्टेंस एक या डेढ़ मीटर पे तो आपको इरिटेट नहीं होगा, तब भी नॉर्मल माउस भी साइलेंट रहता है। और इसका जो ख़राब होने का टाइमिंग है, मतलब मुझे लगता है कि अराउंड एक साल में ही ऑटोमेटिकली ख़राब हो जाता है। इसे मैंने मेरी एक प्रीवियस वीडियो भी है जिस पर कि मैंने केयर पे जाके नया लिया था, लेकिन उसके बाद भी फिर ये ख़राब हो गया क्योंकि इसके बटनों में प्रॉब्लम आने लगी थी। तो ये, और इसकी बात करी जाए तो ये डेढ़ साल से चल रहा है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन साइलेंट माउस में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, इसके बटन ख़राब हो जाते हैं जल्दी। और यहाँ पे मैं बात करूँ तो अराउंड छः से सात महीने हो गए मुझे यूज़ करते हुए, मुझे किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम देखने के लिए नहीं मिली। सबसे अच्छी बात यह है। तो आपको कौन सा, क्योंकि इसमें आपको Bluetooth connectivity, multiple Bluetooth connectivity with dongle connectivity, इसमें dongle कनेक्टिविटी मिलती है, ब्लूटूथ नहीं मिलती, इसमें सिर्फ ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिलती है। तो मेरे हिसाब से आपको पाँच सौ छः सौ रुपये का ये माउस मिल रहा है, या मैं बात करूँ हज़ार रुपये का भी ये माउस मिल रहा है, तो बहुत ज़्यादा बेहतर है एज़ कंपैरिजन इसके मुकाबले। तो आज इसलिए पूरी फुल डिटेल वीडियो लेकर आए जिसमें कि आपको बता सकेंगे किस तरीके से मार्केट में या हम बात करें आपके यूज़ के लिए बेस्ट हैं ये माउस, जिसमें कि आप मल्टीपल यूज़ कर सकते हैं आप अपने हिसाब से। ये वीडियो आपको अच्छे लगे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।